दोस्तों नेहा ककर ने लुट पुट गया के गाने पर बहुत बड़ा रियक्शन दे दिया और नेहा ककर का कहना है। ये सौंग काफी अच्छा है और इसमें जो शारू खान की डांस स्टेप्स हैं और जो फणी फेस इंप्रेशन्स हैं वो काफी कमाल के हैं। इस बार अरिजीद सिंग ने तो कमाल कर दिया और उसी के साथ प्रितम का म्यूजिक भी काफी शांदार है। जवाल और पथान के बाद शारू खान का इस्टाडम का इस्टाडम काफी बड़ा बन गया है। और अब डंकी उसी इस्टाडम की वज़े से बहुत बड़ा कलेक्शन करने वाली है, जिसका कोई भी रिकॉर्ड तोड़ नहीं पाएगा। डंकी चार ऐसे दोस्तों की कहानी हैं जो के भारत को छोड़ कर विदेश जाना चाते हैं। और वहाँ पर जाने के लिए वो एक ऐसा रास्ता अपनाते हैं जो के मुसीबतों से भरा पड़ा होता है। और फिर लंडन पहुँचने के बाद भी वो मुसीबतें खतम नहीं होती बलके बढ़ जाती है। फिर जो होता है वो आपकी रूह को भी हिला देगा और वो चारों दोस्त दुबारा भारत वापस आना चाते हैं। लेकिन आ नहीं पाते हैं फिर रेगिस्तान के रास्ते से इंडिया बॉर्डर में एंटर करने की कोशिश करते हैं तो उसे टेरोरेस्ट अटेक का सामना करना पड़ता है। मतलब के राजू हिरानी ने जो स्टोरी क्रियेट की है वो आपको काफी जादा पसंद आएगी और इस बार डंकी इंडिया की नंबर वन मुवी बन सकती है। क्योंकि इसमें रॉमेंस और एक्शन तो उसी के साथ कॉमेडी भी भर-भर के दिखाई गई है। और इस बार लग रहा है कि डंकी बॉक्स ओफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। शारुक बॉलिवुड के वो सुपरस्टार बन गए हैं जिनोंने एक साल में दो बड़ी ब्लोक बास्टर देकर बॉलिवुड का डूपता हुआ सितारा बचाया। और फिर अब बॉलिवुड के सबसे बड़े डारेक्टर राजकुमार हिराने के साथ डंकी लेकर आ रहे हैं। पूरी इंडिस्टी को हिला देगा। दोस्तों निहा ककर ने तो शारू खान की डंकी को काफी बड़ी मूवी बता दिया है। आपको क्या लगता है? डंकी कितनी कलेक्शन कर सकती है कमेंट में? लाजमी लिखना। अगर आप शारू खान के सचे फ्रेंड हो तो हमारे चैनल FFU को सब्सक्राइब कर दो ताके आपको डंकी की सारी जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद!